हरियाणा से बीजेपी ने उसे राज्यसभा का टिकट दिया है जो अभी अभी कांग्रेस छोड़कर साथ आया है। हरियाणा से kiran chaudhry को बीजेपी ने राज्यसभा का नॉमिनेशन करवा दिया है। kiran chaudhry पूर्व CM बंसीलाल की बहू हैं। बीजेपी के लिए काफी सेफ सीट है, लिहाजा kiran chaudhary की राज्यसभा सीट पर जीत पक्की है। वैसे भी कांग्रेस ने इनके खिलाफ उम्मीदवार ही नहीं उतारा। kiran chaudhry चार बार तोशाम सीट से विधायक रह चुकी हैं। उनके साथ उनकी बेटी श्रुति चौधरी भी बीजेपी में शामिल हुई। kiran chaudhary के पास 20 साल बाद राज्यसभा जाने का मौका है। पहले वे तत्कालीन CM ओम प्रकाश चौटाला की राजनीति में फंसकर राज्यसभा से चूक गई थी। kiran chaudhary के कांग्रेस छोड़ने की वैसे तो कई वजह है, लेकिन एक बड़ी वजह यह है कि उनकी बेटी का टिकट कटना। श्रुति चौधरी की भिवानी महेंद्रगढ़ सीट से टिकट कटने के बाद वो पार्टी से खफा थी, जिसके बाद उन्होंने कांग्रेस का दामन छोड़ा और फिर बीजेपी में शामिल हो गई। बीजेपी में शामिल होने के कुछ दिन बाद ही राज्यसभा से बीजेपी ने उन्हें नॉमिनेट कर दिया।
कैसे देखते हैं कि लंबे वक्त आप, आप कांग्रेस में रही और अचानक से कांग्रेस को छोड़ना, क्योंकि एक पार्टी को छोड़ना काफी मुश्किल होता है, क्या, क्या वजह रही उसके पीछे?
निश्चित तौर पे देखिए, सच्चाई ये है कि मैंने देख लिया अंदर रहकर हरियाणा के अंदर कि कांग्रेस नाम की कोई चीज़ रही नहीं है। चाहे नाम बेशक रखा हो कांग्रेस, लेकिन जो ये केवल बाप बेटा पार्टी का हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सारा कुछ तो उनके नीचे है, जो प्रभारी है वो उनके नीचे है, जो प्रदेश अध्यक्ष है वो उनकी सुनते हैं, तो हर एक चीज़ का जो है सभी कुछ उन्होंने कैप्चर कर रखा है, तो किसी और के लिए जगह नहीं है। और ख़ास तौर से हमारे जैसे ईमानदार निष्ठावान लोग जिन्होंने जो है कोई ज़मीन की लपेटी नहीं करी, कोई उल्टा पुल्टा काम नहीं करा, तो हमारे लिए तो कोई जगह ही नहीं रही वहाँ पर। और जब इस, इस तरह से जब सामने जब बात आती है और जब है सामने नज़र आ जाता है कि ये आपने देखा श्रुति के साथ इन्होंने क्या करा, जो सर्वे के अंदर श्रुति का जो है नाम सर्व, सर्वोपरि आगे था, उसको दरकिनारे करके आप जो है दूसरे कैंडिडेट को देते हैं, तो इसका मतलब तो ये सेटिंग की राजनीति कर ही रहे हैं।
नेताओं की सुनी नहीं जाती,
तो जब ये सेटिंग कर रहे हैं तो अच्छा है कि मैं भाजपा में शामिल होकर भाजपा की जो है नीतियों को आगे बढ़ाऊं, और क्योंकि ऐसी पार्टी है मैंने देखा है जो ईमानदारी निष्ठा के साथ काम करते हैं, उनको आगे बढ़ाते हैं। और हमारा कोई आज का रिश्ता नहीं है, ये चौधरी बंसीलाल जी का पुराना जुड़ाव रहा है भाजपा के साथ। और अगर ईमानदारी के साथ करना है तो यहाँ ज़्यादा, ये ज़्यादा मेरे लिए ठीक रहेगा, क्योंकि उधर तो केवल चमचागिरी ही रह गई, या फिर मैं और मेरा बाप, मैं और मेरा बाप, कोई तीसरे आदमी, तीसरे आदमी को जो है ग्रो करने के तो जगह ही नहीं छोड़ी।
कौन, कौन है वो? लेकिन आप नाम नहीं ले रहे।
अब बाप बेटा पार्टी दुनिया जानती है। <laughs>
kiran chaudhary ने राज्यसभा लेकिन आपको लगता है कि ये जो कांग्रेस के अंदर जो है, क्योंकि विधानसभा सर जो है चुनाव है वो सर पर है, और ऐसे में अगर कांग्रेस जैसे कि आप आरोप लगा रहे हैं खेमेबाजी में बटी हुई है तो नुकसान होगा?
कांग्रेस जब तक ये बाप बेटा पार्टी रहेगी, कांग्रेस का तो नाम ही नहीं है, तो कांग्रेस तो नाम लेना छोड़ दीजिए आप। बाप बेटा बोला करो, बाप बेटा पार्टी, तो बाप बेटा पार्टी तो केवल अपने लिए साथ कर रही है, वो सारे सेटिंग की राजनीति करते हैं। तो जब इस तरह की राजनीति होती है तो किस तरह से आगे आ सकते हैं? वो खुद ही नहीं चाहेंगे कि आगे आए।
लेकिन वोटर तो कंफ्यूज होंगे कि कांग्रेस के या बीजेपी।
तो वोटर तभी तो उनको कोई वो वोट नहीं देगा।
आपके वोटर, आपके वोटर।
नहीं नहीं, हमारे वोटर आप समझते नहीं है, हरियाणा का वोटर बहुत समझदार है, उसको एक एक चीज का पता है, सबको मालूम है कि ये हालात क्या हैं। ये जो हैं ये चाहते थे कि चौधरी बंसीलाल जी का नाम और निशान खत्म कर दिया जाए, वो जो है ये वोटरों ने नहीं होने देना।
तो बीजेपी का मैसेज क्लियर है, जो कांग्रेस छोड़कर आएगा इनाम मिलेगा। दूसरी बड़ी बात यह है कि पूर्व सीएम बंसीलाल की बहू अब हरियाणा में कांग्रेस की ही पोल खोल रही है। खास तौर पर bhupinder singh hooda और दीपेंद्र हुड्डा के खिलाफ उन्होंने मोर्चा खोल दिया है। लोकसभा चुनाव में मिली कामयाबी से bhupinder singh hooda का जोश हाई है। कांग्रेस ने पांच सीटों पर जीत दर्ज की, बीजेपी को झटका दिया था। किसानों और जाटों की बीजेपी से नाराजगी का फायदा भी कांग्रेस को मिला था। दूसरी तरफ नायब सिंह सैनी सरकार के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी एक बड़ा फैक्टर है। अभी तक किसी भी सरकार ने यहां हैट्रिक नहीं लगाई है। बीजेपी गैर जाट वोट के सहारे है, लेकिन kiran chaudhry को लाकर बीजेपी गेम बदलना चाहती है।
और आज नॉमिनेशन फाइल किया है। हमारे सभी विधायक यहाँ पर मौजूद हैं और उसके साथ-साथ अन्य विधायकों ने भी आज kiran chaudhary जी को समर्थन दिया है। हमारे जोगी राम जी सिहाग और हमारे राम निवास जी सुरजाखेड़ा, राम कुमार जी गौतम, अनूप धानक जी और हमारे नैनपाल रावत जी, हमारे इन सब विधायकों ने भी
खाना।
और गोपाल कांडा जी, इन सब ने kiran chaudhary जी को अपना समर्थन पत्र दिया है। नॉमिनेशन फाइल हुआ है।
हरियाणा की 90 सीटों पर 1 अक्टूबर को चुनाव होगा। 4 अक्टूबर को नतीजे आएंगे। चुनाव से पहले यहां एसआरके फैक्टर चल रहा है। एस यानी कुमारी शैलजा सिरसा से सांसद है और दलित वोट बैंक मजबूत करती है। आर यानी रणदीप सुरजेवाला का असर जींद के आसपास के इलाकों में है। के यानी kiran chaudhry का गढ़ भवानी है। ऐसे में इसी एसआरके फैक्टर पर यह चुनाव इस बार निर्भर कर रहा है।